Hello दोस्तों, मेरा नाम है अजय और दोस्तों अब हम आए अपने iPhone Repairing Course के नेक्स्ट पार्ट पे, जहां आज हम सीखेंगे iPhone 6s का मदरबोर्ड कैसे हम निकाल सकते हैं। ठीक है दोस्तों, इस iPhone 6s में सबसे इम्पोर्टेंट ध्यान देने वाली बात क्या है वो आज मैं आपको बताऊंगा। जो iPhone खोलते वक्त ये गलती जो है कि कभी मत करना, वरना ये गलती आपको बहुत भारी पड़ सकती है। वो क्या उनसी गलती है, ठीक है, वो भी मैं आपको समझाता हूँ क्या गलती है। ओके, सबसे पहले दोस्तों देखिए, मेरे पास एक iPhone 6s है जो अभी चालू कंडीशन में है। तो मैं इसमें आपको सिखाऊंगा कि इस फ़ोन की जो मदरबोर्ड होता है, iPhone 6 हो या कोई सा भी iPhone दोस्तों हो, उसका मदरबोर्ड हम कैसे आराम से निकाल सकते हैं। ठीक है, और क्या क्या चीज़ें ध्यान देने वाली चीज़ें होती हैं वो सब मैं आपको बताऊँगा। तो सबसे पहले दोस्तों यहाँ से हम इसको स्विच ऑफ कर लेते हैं। ठीक है, तो बंद कर लेते हैं। तो अब यहाँ पे हमें देखते हैं कि यहाँ पे स्लाइड करना है, तो ये हमारे यहाँ से बंद कर देना है। उसके बाद दोस्तों जैसे मैंने पिछले पार्ट में बताया कि iPhone को हमेशा नीचे से खोलना चाहिए। यहाँ पे दो स्क्रू होते हैं, उसे खोलना पड़ेगा। ठीक है दोस्तों, इसके स्क्रू तो खुले हुए हैं। ओके, तो मैं इसको खोल देता हूँ। तो यहाँ से देखिए जो ये कोना है, यहीं से आपको iPhone ओपन करना है। तो ज़रूर दोस्तों आप यही पत्ती वाला ओपनर ही यूज़ करना, ये काफ़ी हेल्पफुल होता है, मतलब काफ़ी आसान से फ़ोन खुल जाता है, इसमें कोई दिक्कत नहीं होती है। ओके, तो ठीक है, देखिए इस तरह से आपको यहाँ से iPhone को खोलना है। जैसे हम iPhone 6 खोलते हैं तो दोस्तों, ऐसे ही हम iPhone 6s, 6s plus, 6 plus खोल सकते हैं। ठीक है, तो ऊपर से स्लाइड करना है। ओके दोस्तों देखिए, इस तरह से आपको कुछ डिज़ाइन दिखेगा। यहाँ बैटरी जो है कि दोस्तों चेंज है। ठीक है, तो मैं आपको बेसिकली तो दोस्तों समझा रहा हूँ कि iPhone 6s को खोलते वक्त किन चीज़ों का ध्यान रखना पड़ता है, वो बहुत इंपॉर्टेंट है, वरना बहुत बड़ी गलती हो जाती है। इसके अंदर बहुत से अननोन जो उनको पता नहीं होता वो गलती कभी कभी कर बैठते हैं। मेरे साथ भी दोस्तों एक गलती हुई है, वो क्या है दोस्तों देखिए, जब भी आप iPhone 6s को खोलोगे सबसे पहले दोस्तों ध्यान रखना बैटरी कनेक्टर ज़रूर निकालना। अगर बैटरी कनेक्टर निकालोगे नहीं और डिस्प्ले निकाल दोगे डायरेक्ट तो डिस्प्ले की लाइट उड़ जाएगी। ठीक है दोस्तों, ये गलती आप कभी मत करना। सबसे पहले आप बैटरी को रिमूव कर लेना। ठीक है, उसके बाद कनेक्टर निकालना, उसके बाद ही आप डिस्प्ले को उतारना। अगर इसको लगी हुई छोड़ दी और डिस्प्ले उतार दी तो आपकी फ़ोन की 100% मैं कह रहा हूँ दोस्तों लाइट जो है कि वो उड़ जाएगी। मतलब दोस्तों फ़ोन में सब कुछ चलेगा लेकिन फ़ोन में दिखाई कुछ नहीं देगा और वो आप पे ये प्रॉब्लम भारी पड़ जाएगी। ओके, तो ये चीज़ में दोस्तों बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है जो आपको ध्यान रखनी है। ओके, तो देखिए दोस्तों इस तरह के iPhone 6s है, तो डिस्प्ले तो दोस्तों ओरिजिनल है और सही है। ठीक है, तो हमने डिस्प्ले तो उतार दी है। ओके, तो इस तरह से हमने डिस्प्ले को उतार दिया है। और यहाँ से देखिए अब मैं चलता हूँ नेक्स्ट चीज़ पे। तो आपके सामने दोस्तों कुछ इस तरह का आपको ये बोर्ड दिख रहा है, तो ठीक है, तो इसको खोलना पड़ेगा। तो इस तरह का सब कुछ सारे पार्ट लगे हुए हैं। सबसे पहले हमको दोस्तों बैटरी को रिमूव करना है। दोस्तों बैटरी तो निकली हुई है इसलिए हमें आसानी से निकल जाएगी, वरना एडिसिव टेप लगी होती है वो निकालनी पड़ती है। ओके, तो दोस्तों इस तरह से मैंने निकाल लिया है। अब यहाँ पर देखिए दोस्तों इस तरह से आपको कुछ दिखाई देगा। अब आपको मदरबोर्ड निकालने के लिए सिंपली ज़्यादा बस यहाँ पेज खोलने होते हैं। सबसे पहले दोस्तों हम चार्जिंग पत्ते को निकालते हैं। ये चार्जिंग पत्ता लगा हुआ है, इसको निकाल लेते हैं। यहाँ पे दोस्तों नेटवर्क एंटीने की वायर होती है, उसको भी निकाल लेते हैं। ओके, तो इस तरह से आपको निकाल लेनी है। उसके बाद यहाँ पे जो स्क्रू होते हैं, ये स्क्रू दिख रहा है, ये स्क्रू आपको खोल लेना है।
ओके, तो इसके बाद दोस्तों खोलने के बाद आपको ऊपर के स्क्रू पे जाना है। यहाँ से खोल लिया, अब यहाँ कोई स्क्रू नहीं है। अब ऊपर आते हैं तो ऊपर कैमरे के बगल में और यहाँ पे देखें नीचे साइड में यहाँ ऑन ऑफ का पत्ता होता है, यहाँ पे आपको दो स्क्रू दिखेंगे, पत्ती लगी हुई है प्लेट, तो इस प्लेट को खोल लेना है। ओके ठीक है, इस तरह से आपको खोल लेना है। और अब नेक्स्ट पे चलते हैं। यहाँ से देखिए अब आपको क्या दिखेगा, इस तरह का आपको डिज़ाइन दिखेगा। अब यहाँ से आपको ये स्क्रू जो होता है यहाँ से खोलना है। दोस्तों ज़्यादा पेंच iPhone 6s के बोर्ड निकालने में नहीं होते हैं, बस 5-6 पेंच होते हैं जो ज़्यादा ज़्यादा निकालने होते हैं, ज़्यादा कहीं भी पेंच नहीं होते। ठीक है, तो हम कैमरे की जो चिप होती है पहले उसको निकाल लेंगे। ओके, उसके बाद यहाँ पे देखिए ये एक पेंच है, यहाँ खोल लेते हैं। तो ये पेंच देखिए दोस्तों, यहाँ पे जो पेंच है ये निकाल लिया। ओके, तो यहाँ पे देखिए ये वाला जो वाईफाई का एंटीना होता है, इधर भी आपको लगी हुई है पेंच, यहाँ पे कम से कम 5-6 पेंच लगे होते हैं, तो ये सारे खोल लेने आपको। ओके ठीक है, तो इस तरह से एक पेंच खोल लिया।
दोस्तों ये iPhone 6s का जो मदरबोर्ड है निकालने के लिए कोई ज़्यादा दिमाग लगाना नहीं पड़ता है, बिल्कुल सिंपल है। बस आपको नट निकालने हैं और निकाल लेना है। बाकी जिस तरह आपने नट निकाले हैं दोस्तों उसी तरह से ही सेम आपको मदरबोर्ड लगाना है इसके अंदर। ठीक है, तो यहाँ से भी खोल लेते हैं। दोस्तों काफ़ी आसान है, कोई बड़ा मेजर काम नहीं है, बिल्कुल सिंपल तरीके से ये निकल जाएगा। बस आप अपना पेज जो आपके स्क्रू होते हैं सारे अलग अलग डायग्राम बना कर रखना, ताकि वो बाद में मिस्टेक ना हो, 19-20 का भी फ़र्क होता है तो ऊपर नीचे हो जाता है, तो वो चीज़ बैठती नहीं है। ओके, तो यहाँ से आपको निकाल लेना है इसको। ये जैसा एंटीना है दोस्तों, ये वाईफाई का जो एंटीना होता है ये उसकी प्लेट है। ओके, तो इसको रख लेते हैं।
आप ये देखिए दोस्तों, अब हमने निकाल लिया है, तो अब हमें करना क्या है, यहाँ देखिए ये कैमरे के बगल में यहाँ पे जो एक नट है ये भी निकाल लेते हैं। दोस्तों अब जो आपके सारे नट लग जाएंगे, लेकिन दोस्तों एक नट जो है वो कुछ अलग तरीके का लगा हुआ है। देखिए यहाँ पे जिस पे प्लेट जो होती है ऊपर पत्ती होती है, ये उसका नट है जहाँ हम पत्ती टाइट करते हैं, ये उसका है। तो दोस्तों इसके लिए आपको कोई पेचकस चाहिए। दोस्तों मैं देखिए जो iPhone के नीचे के बॉटम के स्क्रू खोलता है मैं उसको यूज़ करूँगा, क्योंकि दोस्तों मेरे पे प्लास अभी इस टाइम नहीं है, मैं इसको ऐसे खोल रहा हूँ क्योंकि दोस्तों ये प्लास वाला है तो या फिर इसके लिए अलग से पेचकस आता है, लेकिन मेरे फिलहाल यही वाला पेचकस है तो मैं इससे खोलूँगा। ओके, तो देखिए इस तरह से ये हिल रहा है। दोस्तों ध्यान रखना कभी भी इस पर ज़्यादा प्रेशर मत डालना दोस्तों, मतलब मदरबोर्ड ब्रेक हो सकता है। आराम से ही खोलना, कोई ज़बरदस्ती नहीं करनी है। तो देखिए आराम से सिंपली खुल जाएगा। ठीक है, तो ये देखिए निकाल दिया है मदरबोर्ड भी, तो सॉरी पेच भी। तो अब हमें इस मदरबोर्ड को रिमूव करना है। तो सबसे पहले देखिए यहाँ से इसकी केबल को हटा लेते हैं ऑन ऑफ की।
ठीक है। तो देखिए इस तरह से केबल है ये, और यहाँ से हम मदरबोर्ड को इस तरह से निकालेंगे दोस्तों। बस यहाँ पे आप एक बात ध्यान देना, यहाँ पे जो है कि वाईफाई एंटीने की वायर होती है, जो वाईफाई ब्लूटूथ एंटीना होता है उसकी ये वायर है, तो इस पर ध्यान देना है आपको। यहाँ से एक लॉक होता है, इसमें लॉक फंसी हुई है, यूँ निकाल देंगे। फिर यहाँ से लॉक होता है, इसको यूँ निकाल देंगे यहाँ से, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे एंटीना जो पॉइंट है इसमें लगा हुआ है, तो इसको यहाँ से निकाल देते हैं। ओके, तो देखिए इस तरह से हमने इस बोर्ड को निकाल लिया है। तो देखा दोस्तों, ज़्यादा कोई बड़ा काम नहीं था, बस 5 मिनट का काम है। इसमें कोई ज़्यादा स्क्रू नहीं है। ज़्यादा कितने स्क्रू होंगे दोस्तों, मैक्सिमम 10 स्क्रू होंगे आइडिया, तो इतने ही थे। बाकी तो बड़ा आसान है, जैसे हमने निकाला दोस्तों ऐसे ही आपको वापस लगा देना है। तो फिलहाल मैं इस वीडियो में आपको यही दिखाया है कि मदरबोर्ड को निकालना कैसे है। ओके, तो इस तरह से ये मदरबोर्ड है जो सारे के सारे पार्ट इसमें लगे हुए हैं। ओके, तो दोस्तों इस वीडियो में मैंने आपको ये सिखाया है कि मदरबोर्ड को iPhone के 6s कैसे निकाला जाता है, और मेन चीज़ क्या है वो ध्यान देने वाली, वो है बैटरी को रिमूव करना सबसे पहले। ओके, ठीक है दोस्तों, तो इस तरह से हमने आज iPhone 6s के मदरबोर्ड को निकाला है और बाकी लगा भी देंगे ऐसे जैसे निकाल दोस्तों वैसे ही लगाना है आपको सिंपली। और यहाँ देखिए खाली जो ये बॉडी है, बॉडी पे ये सब पार्ट लगे हुए हैं, जो हमारा <clears throat> charging पत्ता है, कैमरा है, ऑन ऑफ फ्लैक्स है। तो देखिए मैं दिखाता हूँ। तो देखिए दोस्तों यहाँ से आपको दिख रहा होगा, यहाँ पे ऑन ऑफ का फ्लैक्स है और फ्लैश लाइट जो होती है, volume up down, flash light, on off button सब एक ही में है। यहाँ कैमरा है, यहाँ वाईफाई एंटीने की वायर है, ठीक है। यहाँ पे हमारा रिंगर है और यह है। ओके, तो I hope दोस्तों आपको वीडियो पसंद आए दोस्तों लाइक कीजिए और मेरे चैनल को ज़रूर Subscribe कीजिए। Okay, thank you.